अगर आप मुझे एक्सप्लेन करें, मुझे ये पता है कि जी मैं सोलर पैनल लगा लूँगा तो मुझे बिल कम आएगा और मैं हुकूमत को बिजली वापस बेच सकता हूँ। आम बंदे को आप इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे?
देखें आ, सोल देखिए आज आप बिजली सत्तर रुपये में ख़रीद रहे हो, ठीक है, जो कि मोर लेस आपको हर दूसरे तीसरे महीने न्यूज़ आती है कि दो रुपये टैरिफ बढ़ गया, तीन रुपये बढ़ गया, मतलब you have to pay that.
ठीक है। हम्म।
अच्छा, अब ये रनिंग एक्सपेंस है, नहीं भरा तो बिजली काट के चले जाएंगे,
बिजली के आप अमीर हैं, गरीब हैं, ऑफिस, व्हाटएवर, ठीक है।
what ever. अच्छा, मैं एक कॉन्सेप्ट समझता हूँ कि हर बंदा अपनी छोटी मोटी सेविंग्स कर रहा होता है, ठीक है। तो मैं एक ही बात समझता हूँ कि भाई एग्जाम्पल देता हूँ कि घर में आप के बच्चे स्कूल भी जाते हैं, सब जाते हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्ट के पैसे आप भर रहे हो ना, हर महीने भरते हो। आप ये देखते हो कि यार ट्रांसपोर्ट के पैसे अगर मेरे अब ज़्यादा बढ़ते रह रहे हैं तो यार मैं तो गाड़ी रख लूँ, वो ज़्यादा गाड़ी अच्छी है कि यार गाड़ी भी आ जाएगी और ये फ्यूल के मतलब ट्रांसपोर्ट इतना बढ़ गया है कि मैं गाड़ी से ही ज़्यादा कर। तो इसी तरीके से है कि भाई एग्जिस्टिंग आपका फ्रेमवर्क के इलेक्ट्रिक से या वापडा से चल रहा है, अब वो बिजली मतलब वो जो आपको पैसे चार्ज कर रहा है वो हर महीने बढ़ा रहा है। अब आप चाह रहे हो कि यार ये तो मैं एक बजट बना कर रखा हुआ है कि भाई मेरे पचास हज़ार रुपये जा रहे हैं, पचास हज़ार के लाख रुपए हो गए, तो इससे बेटर है कि कोई ऑल्टरनेटिव सोर्स है तो मैं उस ऑल्टरनेटिव सोर्स की तरफ चले जाता हूँ। वाइबल है, पायदार है, मतलब दो तीन चीज़ें आती हैं, कितने का है, कितनी वारंटी है, कितना क्या, क्या कब तक चलेगा ये प्रोडक्ट, तीसरा आफ्टर सेल सर्विस कैसी है, क्योंकि भाई अगर ये ख़राब हो गया है तो इलेक्ट्रिकल की चीज़ ना, टीवी भी लेते हो तो दस दफ़ा सोचते हो कि यार अच्छे ब्रांड से ले लूँ, कल को ख़राब होगा तो जवाब तो देंगे। तो ये तीन चीज़ें हैं और तीन चीज़ों पे टिक मार्क आता है तो मतलब ओके टू गो, आप अपनी सब्सटीट्यूट ढूंढ लेते हो। भाई सीधी सी बात है, सत्तर रुपये की बिजली है, ठीक है, बैटरियाँ नहीं लगाते तो चार रुपये का यूनिट पड़ता है ओवर द लाइफ, ठीक है, मतलब चार रुपये का यूनिट आपको पड़ेगा सोलर से बनाया हुआ यूनिट। अब तुम एक यूनिट बनाओ या लाख यूनिट बनाओ, पड़ेगा चार रुपये का, इसकी लाइफ के हिसाब से, इसकी वारंटीज़ के हिसाब से, ठीक है। दूसरा, दूसरी बात किया, आज नेट मीटरिंग है, कल नेट मीटरिंग नहीं होगी, नेट मीटरिंग होगी बट रेट चेंज हो जाएंगे। आज वाइबल पड़ रहा है, ढाई दो ढाई साल के अंदर आज आर ओ आई निकल रहा है, कल ये दो ढाई साल नहीं होगा, पाँच साल हो जाएगा, नहीं होगा सात साल हो जाएगा।
बेसिकली तो एक सादी मैथ्स है।
सादी मैथ्स, बस आप ये समझें कि भाई ये है कि बिजली बनाई, खुद इस्तेमाल करी, जितनी खुद इस्तेमाल कर रहे हो वेल एंड गुड है, उसका कोई ना वापडा को कंसर्न है ना के इलेक्ट्रिक को कंसर्न है। खुद इस्तेमाल कर ली, डायरेक्ट डायरेक्ट कंजम्पशन कर ली, एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी तुम वापडा को बेच रहे हो तो उसका एक यूनिट रेट तय है तुमसे। आज का यूनिट रेट क्या है, जो बेस टैरिफ है ऑफ पीक का थर्टी एट या थर्टी फाइव रुपीज़ जो भी आपका बेस टैरिफ है उससे वो सेट ऑफ कर रहे हैं, टैक्स तुम्हें फिर भी भरना है, ठीक है, पैंतीस रुपये से सेट ऑफ मिल रहा है। अब मैं आज ही आज की तारीख में आपको ये कह रहा हूँ कि दुनिया जिस तरह चल रही है वो बाय बैक टैरिफ चेंज करेगी। पैंतीस रुपये का अट्ठारह रुपये हो जाएगा, अट्ठारह का दस हो जाएगा, या आहिस्ता आहिस्ता टैरिफ चेंज कर देंगे। मसला ये है, आज हमारी लाइफस्टाइल ऐसी है कि रात में बिजली इस्तेमाल होती है, दिन में तो हम घरों में नहीं होते, हम ऑफिस में होते हैं, आप इंटरव्यू कर रहे होते हैं, हम काम कर रहे होते हैं, तो दिन के अंदर तो टाइम नहीं है, रात में हम एंटर होते हैं तो हमारे ए सी चलते हैं, तो दिन में बिजली जनरेट होती है सोलर से, तो रात के लिए क्या करें? तो उसके लिए we have got the alternatives which are which we have announced.